तो दोस्तों rajasthan free tablet yojana 2022, ओ हो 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 आहा हा, इस free tablet yojana को लेके काफी सारे स्टूडेंट, अभिभावक और स्कूल साथियों के सामने कई तरह के सवाल आके खड़े हो गए और हकीकत में इस योजना ने इन सबका दिमाग ही खराब कर डाला है कि free tablet yojana के तहत ये जो tablet हैं वो किनको मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, कब तक मिलेंगे और इसका क्या क्राइटेरिया वो रहने वाला है। और एक और सबसे बड़ी बात, free tablet yojana को लेके काफी सारे क्रिएटर ने यूट्यूब पर वीडियो के माध्यम से इस योजना के बारे में आपको जानकारी दे रखी है, जो कि सरासर गलत है, फेक है, झूठी है और अफवाह मात्र है। क्योंकि हकीकत तो यह है कि इन क्रिएटर को वास्तव में free tablet yojana के बारे में पता ही नहीं है। ये वीडियो देखने के बाद आपको rajasthan free tablet yojana 2022 की हकीकत और सच्चाई का पता वो लग जाएगा। ये बात मैं आपको दावे के साथ वो कह सकता हूं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये जो free tablet yojana के तहत ये जो tablet हैं वो किनको मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, कब तक मिलेंगे, ए से लेके जेड तक पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। ये वीडियो देखने के बाद free tablet yojana को लेके आपके कोई भी सवाल हैं दिमाग में इधर उधर वो नहीं घूमेंगे। जी हाँ, मेरे साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी rajguruji और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि अपने rajasthan के मुख्यमंत्री माननीय श्री अशोक गहलोत जी के द्वारा आज से कुछ दिन पहले एक अनाउंस किया गया था कि अपने rajasthan के जो प्रतिभाशाली विद्यार्थी हैं उनको फ्री में tablet है वो दिया जाएगा। और ऐसे में लगभग अपने पूरे rajasthan में तिरानवे हजार यानी 93,000 टेबलेटों का वितरण है वो किया जाएगा। ये बात बिल्कुल सही है और 100% सही है। अब जैसे अपने rajasthan के मुख्यमंत्री महोदय ने इस योजना का अनाउंस किया तो भैया काफी सारे क्रिएटर ने वीडियो बना दी, भर भर के यूट्यूब पे वो अपलोड कर दी और बोर्ड के ऊपर इस योजना के बारे में समझा रहे हैं कि भैया free tablet yojana के तहत ये जो tablet हैं वो इनको मिलेंगे, इस स्टूडेंट को मिलेंगे, ये क्राइटेरिया रहने वाला है। पता नहीं क्या क्या वो अपनी वीडियो में क्या फेंक रहे हैं जो कि सरासर गलत है और झूठ है। क्यों? अब आपको मैं हकीकत और सच्चाई आपको बताता हूं। देखिए दोस्तों, फिलहाल अपने rajasthan के मुख्यमंत्री महोदय ने free tablet yojana का अनाउंस किया, मौखिक तौर पे कहा गया है। अभी तक इस योजना को लेके कोई भी गाइडलाइन, कोई भी दिशा निर्देश जारी नहीं किए गए।
अब यार किसी योजना को लेके जब तक कोई दिशा निर्देश जारी नहीं होते हैं तो हम कैसे कह सकते हैं कि इस योजना के तहत इनको शामिल किया गया है या फिर इस योजना का लाभ इनको है वो मिलने वाला है? आप कैसे कह सकते हो? क्या आप पता लगा सकते हो? क्या आपको पता लग जाता है? अपनी राय कमेंट में मुझे जरूर देना। लेकिन भैया जो क्रिएटर है केवल व्यूज पाने के लिए, लोगों को गुमराह करने के लिए बोर्ड पे और समझा रहे हैं, लिख लिख के समझा रहे हैं, ऐसे टिक लगा रहे हैं, ऐसे लाइन है वो समझा रहे हैं। हालांकि मेरे पास तो बोर्ड तो नहीं है, मैं तो आपको वैसे ही समझाने में माहिर हूं। चलिए कोई बात नहीं, वो अपनी करते हैं, लेकिन बिल्कुल गलत कर रहे हैं। इस तरह से लोगों को गलत जानकारी देना, ये बात मेरे को तो जचती नहीं है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये जो rajguruji है ना, जो आपके सामने खड़ा, आज तक कोई भी इसकी वीडियो है आप ओपन करके देख लेना, आपको कोई भी गलत जानकारी नहीं मिलेगी, कोई भी झूठी जानकारी आपको नहीं मिलेगी, फेक जानकारी मैं नहीं देता हूं। जब भी कोई सरकार की नई योजना आती है तो उसके जब भी दिशा निर्देश जारी किए जाते हैं, उनको जो दिशा निर्देश है उनको मैं पढ़ता हूं, मनन करता हूं, विचार करता हूं। फिर भी मुझे डाउट्स होता है तो संबंधित जो विभाग के अधिकारी हैं उनसे मैं बात करता हूं और मेरे खुद के डाउट हैं वो क्लियर करता हूं। और जब मैं पूरी तरह से तसल्ली हो जाती है ना, हाँ भैया अब मैं बिल्कुल संतोष हो गया, तब जाके आपके लिए वीडियो बनाता हूं। और ये जो क्रिएटर है ना, बस कोई चीज का अनाउंस हुआ नहीं और भैया लह तेरी लह तेरी लद है तेरी, दब्बा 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 वीडियो है अपलोड कर देते हैं। हकीकत नहीं है, सच्चाई नहीं है, पता ही नहीं इस योजना के अंदर क्या होने वाला। खैर कोई बात नहीं, इस मुद्दे पे हम नहीं जाते, किसी क्रिएटर का नाम भी नहीं लूंगा, किसी चैनल वाले का नाम भी नहीं लूंगा, क्योंकि नाम ले दूंगा ना तो एक कंट्रोवर्सी वो छिड़ जाएगी और मैं किसी कंट्रोवर्सी में वो पढ़ना नहीं चाहता। कोई बात नहीं, चलिए देखिए दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा इस tablet योजना के बारे में। दोस्तों देखिए, आपको पता है कि अपने rajasthan में पहले एक योजना चला करती थी और उस योजना का नाम था free laptop yojana, जो कि पिछले तीन चार साल से पूरी तरह से बंद हो चुकी है। अब यहां पे देखिए, एक बार फिर से rajasthan सरकार के द्वारा यानी कांग्रेस सरकार के द्वारा यहां पे अनाउंस किया गया है free tablet yojana को। अब यहां पे जो tablet योजना है, यहां पे जो पहले लैपटॉप योजना थी उसको ही कन्वर्ट किया, यानी यहां पे नाम ही चेंज किया गया है, लैपटॉप की जगह यहां पे tablet है वो रख दिया है। अब दोस्तों यहां पे अगर मान लीजिए इस योजना का केवल नाम चेंज किया गया है, लैपटॉप की जगह यहां पे tablet रखा गया है, बड़ी साइज की जगह, यानी लैपटॉप की साइज बड़ी होती है, tablet की है वो छोटी होती है, बड़ी साइज की जगह छोटी साइज रख दी है और वही सेम की सेम है, तो भैया इसके दिशा निर्देश और नियम है वो कैसे बदल जाएंगे? और इसको लेके तो कोई नए दिशा निर्देश जारी नहीं हुए, तो हम कैसे कह सकते हैं कि भैया इनको मिलने वाले। खैर कोई बात नहीं, ये भी, लेकिन यहां पे मैं आपको समझाना चाहूंगा, अगर rajasthan सरकार का केवल एक ही वे है कि भैया देखिए पीछे तो ये योजना बंद थी, अब आपको पता है कि ये सरकार है, इस सरकार का इस योजना के पीछे उसका क्या मकसद है इस बारे में तो मैं नहीं जानता, हालांकि जानता हूं मैं, पब्लिकली तो नहीं करना चाहता, ये भी आप जानते हैं।
क्योंकि जब भी सरकार का एंडिंग समय आ जाता है और अपना टाइम पीरियड खत्म होने का आता है तो वो कुछ ना कुछ नई चीज है वो लोगों के लिए या आमजन के लिए वो लेकर आती है, वो भी एक अलग बात है। और यहाँ पे लैपटॉप की जगह tablet योजना वो लेकर आ गई। अगर यहाँ पे rajasthan सरकार या शिक्षा विभाग की ये मंशा है कि भैया हम तो लैपटॉप की जगह tablet देंगे, तो योजना तो वही की वही है, नाम चेंज किया है और नाम चेंज करने से भैया इसके रूल है वो नहीं बदले। अब यहाँ पे एक एक सवाल का मैं आपको जवाब देता हूं, अगर सेम की सेम यही योजना रहने वाली है तो पहली बात तो ये है कि ये जो लैपटॉप हैं या फिर tablet हैं वो किनको मिलने वाले हैं। तो भैया यहां पे देखिए कक्षा आठवीं, कक्षा दसवीं और कक्षा बारहवीं के जो बोर्ड स्टूडेंट, उन स्टूडेंट को मिलने वाले हैं जिन्होंने इन बोर्ड कक्षाओं में 75% या फिर इससे अधिक अंक प्राप्त किए, इनको मिलेंगे। क्योंकि लैपटॉप योजना थी उनके अंदर यही नियम था, यही क्राइटेरिया था। अगर उसे ज्यों का त्यों उठाकर रखा जाता है तो इस तरह से रहने वाला। अब यहां पे दूसरा सवाल ये उठता है कि इस योजना के अंदर कौन सी स्कूल वाले स्टूडेंट को शामिल किया गया है, प्राइवेट वालों को किया गया है या फिर सरकारी को या फिर दोनों को, क्योंकि बहुत सारे ऐसे मेरे पास कमेंट आ रहे हैं। तो भैया अगर लैपटॉप योजना की बात करें तो भैया उसमें केवल और केवल सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बालक बालिकाओं को ही शामिल किया गया था। अगर इस योजना को ज्यों का त्यों रखा जाता है तो भैया प्राइवेट स्कूल वालों का नाम ही मत लेना, उनको तो शामिल ही नहीं किया जाएगा। और जो बड़े-बड़े जो क्रिएटर है ना, जो बोर्ड पर लिख के समझा रहे हैं कि इसके अंदर तो भैया प्राइवेट वालों को भी शामिल किया जाएगा और इसके अंदर गवर्नमेंट वालों को भी शामिल किया जाएगा, तो यार लैपटॉप योजना में क्यों नहीं शामिल किया गया? किसी को मिला है क्या आज तक प्राइवेट स्कूल वालों को? हालांकि एक दो को मिला है, वो अलग योजना थी, सबको नहीं मिला, जो कि इस प्रकार की योजना, वो एक अलग जानकारी है, उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। लेकिन फिर यार लोगों को गलत जानकारी दे रहे हैं, तो कहने का मतलब प्राइवेट स्कूल वालों को इसके अंदर शामिल है वो नहीं किया जाएगा। क्राइटेरिया 75% इससे अब और रहने वाला है। और इसके अलावा अपने ऑल ओवर rajasthan की बात करें पर कक्षा की, प्रत्येक कक्षा के अंदर दोस्तों यहाँ पे कक्षा आठवीं, दसवीं है और बारहवीं है, तो ऐसे स्टूडेंट को यहाँ पे देखिए तकरीबन ऑल ओवर rajasthan में जिन्होंने 75% का आंकड़ा पार कर लिया है तो उनको ऑल ओवर rajasthan में 6000 के लगभग ये जो tablet हैं वो दिए जाएंगे। अब यहां पर भी देखिए जिले वाइज है वो मेरिट निकाली जाएगी। आपको पता है कि ऑल ओवर rajasthan की जहां पर अपन बात करते हैं तो 75% का आंकड़ा बहुत बड़ा हो जाता है, काफी सारे स्टूडेंट के 75% वो नंबर आ जाते हैं। तो फिर यहां पे एक मेरिट निकाली जाती है जो कि जिले वाइज निकाली जाती है और प्रत्येक जिले में तकरीबन 100 tablet जो पहले लैपटॉप दिए जाते थे उसी के अनुसार वो दिए जाएंगे। अब यहां पे सवाल ये उठता है कि भैया प्राइवेट स्कूल वालों को क्यों नहीं शामिल किया जाता, क्या वो बच्चे नहीं है क्या? तो दोस्तों देखिए अगर इनकी हकीकत की बात करें तो यहाँ पे सरकार की दो मंशा है। कौन कौन सी? पहली मंशा तो ये है कि देखिए सरकारी स्कूल के अंदर बहुत ही कम जो बालक बालिकाएं वो पढ़ने के लिए जाते हैं और केवल वही बालक बालिकाएं पढ़ने के लिए जाती हैं जो परिवार से पिछड़े वर्ग से हैं या आर्थिक रूप से कमजोर हैं। जो भैया अच्छे उनके पास पैसे हैं तो वो तो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाएगा। तो एक तो सरकारी स्कूल में नामांकन बढ़ाने के लिए इस प्रकार की योजना है शिक्षा विभाग या सरकार के द्वारा चलाई जाती है ताकि ज्यादा से ज्यादा जो बच्चे हैं वो सरकारी स्कूल में जुड़ सकें। इसके अलावा यहाँ पे देखिए दूसरी कंडीशन यहाँ पे ये हो जाती है, अगर यहाँ पे प्राइवेट स्कूल के स्टूडेंट को शामिल कर लिया जाता है तो भैया यहाँ पे सरकार के ऊपर आर्थिक भार वो बढ़ जाएगा। मैंने बताया कि यहाँ पे जो क्राइटेरिया रखा गया था उस समय वो 75% का रखा गया था। अब यह प्राइवेट स्कूल में तो भर भर के नंबर आते हैं और 75% वाले तो न जाने कितने स्टूडेंट हो जाएंगे, तो भैया ऐसे में तो सरकार के पास पैसे की कमी रह जाएगी। इसलिए शायद ये भी एक सरकार का मकसद हो सकता है कि भैया नहीं, इतना ज्यादा शामिल करेंगे तो हमारे पास तो पैसे नहीं, हमारा खजाना तो वैसे ही खाली है और, और हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, हकीकत और सच्चाई तो ये, फिलहाल इस जो tablet योजना है इसको लेके कोई गाइडलाइन जारी नहीं हुई। जैसे इसके बारे में कोई नया अपडेट आएगा तो आगे की वीडियो के अंदर मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। जो साथी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन, फिर बोल रहा हूं बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन है उसे जरूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जैसे कोई चैनल पे वीडियो अपलोड करें तो उसका एक नोटिफिकेशन वो आप तक वो पहुंचे। और मैं उन क्रिएटर को लेकर नहीं, उन जैसा नहीं हूं मैं कि जो बस केवल अफवाह फैलाते हैं। जब तक मेरे पास भी गाइडलाइन नहीं आएंगे तब तक मैं इस बारे में सही जानकारी आपको नहीं दे सकता। केवल मुझे, मेरा मकसद केवल वीडियो बनाना नहीं है और वीडियो बनाकर पैसा कमाना नहीं है। मेरा मकसद यह है कि अपने भारतवासियों को सही समय पर सही जानकारी आपको दूं, बस इसकी हकीकत और सच्चाई है। अब यहां पे चलते चलते मैं आपको एक पीछे की हाईलाइट आपको बता देता हूं। देखिए यहां पर पिछले चार साल से अपने rajasthan में जो लैपटॉप है उनका वितरण है वो नहीं किया गया, 2019, 2020, 21 और 22। अब इस tablet योजना के अंदर उन सभी स्टूडेंट को शामिल किया जाएगा जिन्होंने 2019 से लेकर 2022 तक है कक्षा आठवीं, दसवीं और बारहवीं इसके अंदर 75% या इससे अधिक अंक प्राप्त किए, तो उन सभी को शामिल किया जाएगा। ठीक है, इसी तरह से यहाँ पे देखिए पूरे rajasthan में फिलहाल यहाँ पे तिरानवे हजार tablet देने की घोषणा है वो की गई है। अब यहाँ पे एक सवाल हमारे जो स्टूडेंट है, किसी स्टूडेंट ने पूछा था कि सर ये जो tablet है वो दिखने में कैसा होगा, किस तरह से होगा। तो भैया इसको लेके भी क्रिएटर न जाने कितने वीडियो बना रखे हैं, भैया इस साइज का होगा, ये होगा, इतना जीबी मिलेगा, फलान दिक्कत जो भी है। लेकिन इसमें एक चीज है जहां तक मेरे समझ में बैठी है, जो जानकारी मेरे पास आई है, हालांकि ये कोई लिखित में नहीं है, बस ऐसे ही मेरे पास जानकारी है कि यहाँ पे देखिए जो tablet आपको मिलने वाला वो दस इंची का मिलेगा। ठीक है, इसके अंदर आपको तकरीबन तीन से लेके पांच साल तक है फ्री इंटरनेट की कनेक्टिविटी है वो आपको दी जाएगी। ठीक है, और इस जो tablet है इसके अंदर आप कोई भी जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जैसे व्हाट्सएप है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, फेसबुक है, इनको भी आप यूज नहीं कर सकते, ठीक है। और इसके अलावा जो बेकार की जो वेबसाइट है, मेरा मतलब समझ रहे हो ना, जो बेकार की वेबसाइट है और जो गेम खेलने के शौकीन है भैया, वो भी गेम इस tablet के अंदर नहीं चलने वाली है, क्योंकि भैया यहाँ पे सरकार का मकसद है कि ये tablet का वितरण करके बच्चों के जो एजुकेशन है उनका स्तर बढ़ाया जाए। अगर यहाँ पे सोशल मीडिया वो चलाने लग जाएंगे तो भैया फिर वो आगे कैसे बढ़ेंगे। तो ऐसे में इस tablet को इस तरह से डिजाइन किया जाएगा। हालांकि फिलहाल देखिए जो ठेका है किसी कंपनी को शायद दे दिया होगा बैकएंड में, मुझे इस बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन जो tablet तैयार किया जाएगा वो एक कंडीशन के हिसाब से किया जाएगा जिसके अंदर आप केवल शिक्षा जगह से जुड़ी जानकारी है वो ले सकते हो, बाकी आलतू फालतू जो भी है आप जो समझ रहे हैं वो आप नहीं चला पाओगे, ठीक है। बस ये थोड़ी सी जानकारी है, बाकी जब वो लॉन्च होगा, जब इसके बारे में जानकारी आएगी तो हकीकत और सच्चाई का तो तभी पता चलेगा। मैं उन क्रिएटर जैसा नहीं हूं जो कि आपको फालतू में जानकारी वो दे देता हूं। यहाँ पे मैं एक बार चलते चलते आपको पिछले तीन चार साल की आपको लैपटॉप के बारे में जानकारी दे देता हूं कि पहले सरकार ने कौन से साल में कितने कितने लैपटॉप हैं वो दिए थे। 2013-14 की मैं यहाँ पे बात करूं तो ऑल ओवर rajasthan में 16,320 दिए गए थे। 14-15 की बात करूं तो यहाँ पे सभी कक्षा की है जिसमें 8, 10 और 12 शामिल है। 2014-15 में कुल 26,738 और 15-16 में 27,303, 16-17 में 27,590 और 17-18 में यहाँ पे 27,513 जो लैपटॉप हैं वो दिए गए थे। अब यहाँ पे पूरे rajasthan में 93,000 tablet हैं वो देने, चार सेशन को शामिल किया गया है 2019 से लेके 2022 तक। और यहां पे देखिए क्रिएटर ये फेंक रहे हैं कि भैया एक कूपन भी दिया जाएगा। अब ये कूपन कैसा होगा मैंने तो इस बारे में सुना नहीं, अब वो ऐसे ही पता नहीं कहां से जानकारी लेकर आ जाते हैं, इतना मैं तो दिमाग लगाता नहीं, पता नहीं इनके पास कहां कहां से दिमाग आ जाता है। लेकिन फाइनली आपको चलते चलते ये कहना चाहूंगा, देखिए rajasthan free tablet yojana 2022 को लेके राज्य सरकार या फिर शिक्षा विभाग के द्वारा कोई भी नई गाइडलाइन जारी नहीं की गई है और जब तक नई गाइडलाइन जारी नहीं हो पाती है तब तक हम कह नहीं सकते कि इसके अंदर क्या होने वाला है, किस तरह से होने वाला है। लेकिन अगर इस योजना को उस लैपटॉप योजना में कन्वर्ट किया गया है तो भैया नियम तो वही रहने वाले, कुछ नहीं बदलने वाला है। अब जिनको पहले मिल रहा था उसी नियमों अनुसार आगे नए स्टूडेंट को मिलने वाला है, बस। बाकी अगर कोई क्रिएटर आपको ये बोल रहा है, ऐसे बोल रहा है, वैसे हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा, तो एक गलत जानकारी है, अफवाह मात्र है। अब लास्ट में एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आपने अब तक कितने क्रिएटर की यूट्यूब पे वीडियो देखी है इस free tablet yojana को लेकर के, और उन्होंने क्या-क्या बताया, अब उसकी भी आपने वीडियो देखी है।
और मेरी भी आप वीडियो देख रहे हैं। अब दोनों वीडियो में आपको कंपैरिजन करना, कंपैरिजन करके आपको दोनों ही चैनल के कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करना है कि भैया आप ये क्या बोल रहे हो, वो फलाना तो ये बोल रहा है और दिकड़ा ये बोल रहा है, और हकीकत का वास्तव में किसी को पता नहीं। और सच बात तो ये है कि मुझे भी हकीकत का नहीं पता है, क्योंकि यार जब तक दिशा निर्देश हमारे पास नहीं आएंगे तो हम कैसे कह सकते हैं कि ये मिलने वाला है। एक अनुमान हम लगा रहे हैं कि भैया जो लैपटॉप योजना उसका नाम बदल के tablet योजना रख दिया, तो भैया नियम वही रहने वाले। बस अब इसी बात को मैं बार बार दोहराऊंगा तो वीडियो चाहे कितनी भी लंबी बना लो, इसका कोई मतलब नहीं रहता। वीडियो आपको अच्छी लगी तो यार वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। और जो साथी हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो कर लीजिएगा, और घंटे वाला टन टन बजा के ऑल नोटिफिकेशन है उसे भी ऑन कर लीजिएगा, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे। और चलते चलते एक और जानकारी आपको देना चाहूंगा, ये rajguruji आपको कभी भी फेक जानकारी नहीं देगा, गलत जानकारी आपको कभी भी नहीं देगा। अगर मेरी बात से आप सहमत हो तो वीडियो को लाइक करना और एक अपना प्यारा सा एक अच्छा सा कमेंट है वो करना। किन किन कमेंट के लिए बोला है वो सारे कमेंट आपको करना है, अगर आपने वीडियो लास्ट तक है वो देखिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।